एपिसोड नंबर 97 की स्टार्टिंग होती है और जेफी अपने डैड की कॉलर पकड़ते हुए कहती है, डैड बताओ मुझे कि आखिरकार सच्चाई क्या है, मैं नहीं चाहती कि रुइंग किंग मुझ पर शक करे। और फिर तभी उसके डैड उसे धक्का देते हुए कहते हैं, बस बहुत हो गया, अगर वो तुम पर भरोसा नहीं करना चाहता तो तुम उसे मजबूर क्यों कर रही हो खुद पर भरोसा करने के लिए। उनके धक्का देने से जेफ्यू जम से नीचे गिर जाती है और अपना पेट पकड़ लेती है और फिर वो धीरे धीरे कार के पास पहुंचती है और कहती है, जल्दी से मुझे हॉस्पिटल ले चलो। फिर जेफ्यू हमें हॉस्पिटल में दिखाई जाती है जहां उसे बहुत ज्यादा पसीना आ रहा होता है और वो कहती है, डॉक्टर डॉक्टर क्या मैं ठीक हूँ? फिर सीन शिफ्ट होकर जेफी रुइंग किंग के पास आती है जहाँ पर एक व्यक्ति रुइंग किंग से कह रहा होता है, बॉस जो हमें कंप्यूटर पर ऑयल पेंट मिला था वो पेंट मेल खाता है मिस के पेंट से, क्या आप उनसे ये पूछना चाहेंगे? फिर जेफ्यू कहती है, तुम ये सब मुझसे क्यों नहीं पूछते? और फिर रुइंग किंग कहता है, जेफ्यू। फिर जेफ्यू कहती है, तुम्हें मुझ पर बहुत समय से शक है, है ना? और अब जबकि तुम्हें सबूत मिल ही चुका है तो तुम निश्चित क्यों नहीं हो जाते? तब रुइंग किंग कहता है, मुझे पहले तुम पर शक नहीं था, लेकिन अब सारे सबूत तुम्हारी ओर इशारा कर रहे हैं, क्या तुम अब इसके लिए मुझे स्पष्टीकरण नहीं देना चाहूंगी? फिर जेफ्यू कहती है, रुइंग किंग अब मैं तुम्हें और ज्यादा पसंद नहीं करना चाहती। और फिर सीन शिफ्ट होकर हमें कुछ समय बाद का समय दिखाया जाता है जहाँ एक लेडी रुइंग किंग के पास आती हुई कहती है, मास्टर खाना तैयार है। तब रुइंग किंग कहता है, मैं खाना नहीं खाना चाहता, और क्या उसने खा लिया? वो कहती है, मैंने पूछा था लेकिन अंदर से कोई भी आवाज नहीं आई, तो मुझे ऐसा लगा कि वो सो रही है। और फिर तभी रुइंग किंग की नजर उस गिफ्ट पे पड़ती है और फिर वो उसे ओपन करता है और फोटो देख चौंकते हुए कहता है ये। और फिर वो जेफ्यू के पास जाता है और उससे कहता है, जेफ्यू क्या तुम प्रेग्नेंट हो? वो कहती है, हाँ कल तक तो मैं प्रेग्नेंट थी। रुइंग किंग कहता है, आज से पहले से तुम्हारा क्या मतलब है? तब जेफ्यू कहती है, मैंने एबॉर्शन करवा लिया। ये सुन रुइंग किंग दर्द में कहता है, पर क्यों, क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि मुझे तुम पर भरोसा नहीं है इसीलिए, या फिर तुम मेरे बच्चे को जन्म नहीं देना चाहती इसलिए? जेफ्यू कहती है, हाँ मैं उस व्यक्ति के साथ नहीं रहना चाहती जिसे मुझ पर भरोसा नहीं। रुइंग किंग चिल्लाते हुए कहता है, मैंने तुमसे कहा था ना कि मैं सच्चाई का पता लगा लूंगा, लेकिन तुमने उस बच्चे के साथ ऐसा क्यों किया, वो तो निर्दोष था। और फिर जेफ्यू रोती हुई कहती है, रुइंग किंग क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा है? मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा है, तुम जरूर मुझसे झूठ बोल रहे हो। और फिर रुइंग किंग कहता है, तुमने मुझसे बदला लेने के लिए तुमने उस बच्चे को मार डाला, सच में तुम पत्थर दिल हो जेफ्यू। वो कहती है, हाँ हाँ मैं पत्थर दिल हूँ। और फिर रुइंग किंग वहां से जाते हुए कहता है, जेफ्यू अगर तुम बदला लेना चाहती थी तो अब तुम सफल हो चुकी हो, बधाई हो। और फिर जेफ्यू जोर जोर से रोने लगती है और फिर सीन शिफ्ट हमें नेक्स्ट डे की मॉर्निंग दिखाई जाती है। यहाँ पर आंटी कोई एंटर होती हुई कहती है, यंग मास्टर ने मुझसे कहा कि मिस आप बीमार है तो मुझे आपकी देखभाल करनी होगी। तब जेफ्यू कहती है, मैं ठीक हूँ। और फिर आंटी कोई मन में कहने लगती है, जब से उन दोनों का झगड़ा हुआ है तब से उन्होंने एक दूसरे को नहीं देखा। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 97 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।